Hello friends, welcome to my channel Swapan Kumar. Friends, जो मैं अभी वर्क कर रहा हूँ वो है complete SEO कोर्स पे, और मैंने यही कोशिश कर रहा हूँ कि ये कोर्स को मैं पूरी तरह से कंप्लीट कर दूँ, जिससे कि जब कोई नया यूजर्स अगर चाहते हैं कि SEO होता क्या है, इसमें हम क्या-क्या कवर कर सकते हैं, क्या जो चीज़ें मैं यहाँ पे वीडियो में बता रहा हूँ क्या वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं आपके कैरियर के लिए, आपके बिजनेस के लिए, क्या मैंने कोई ऐसा एक्सपर्टाइजेशन इसमें बताई है जो आप अपने लाइफ में यूज करके आगे बढ़ सकते हो। तो फ्रेंड जी हाँ, ये सारे चीज़ें ये सारे चीज़ें आपको यहाँ इस कोर्स में मिलेंगे। और इसकी इस कोर्स को करने के बाद मैं इतना कह सकता हूँ कि आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको यहीं पे रह के सब कुछ मिल जाएगा। और अगर आपको किसी भी तरीके का कोई भी प्रॉब्लम है, आप मेरे को कमेंट्स कर दें, मैं वहाँ पे आपको बिना कॉस्ट, कोई भी कॉस्ट नहीं करूँगा उसके लिए, और बिल्कुल परफेक्ट सॉल्यूशंस बता दूंगा, राइट। तो फ्रेंड्स, आज की जो हम टॉपिक लेके आए वो है SEO ऑडिटिंग, यानी SEO analysis कैसे करते हैं। बट हमें इस टॉपिक पे जाने से पहले मैं चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल को पसंद करते हैं, अगर मेरी वीडियोज़ अच्छी लग रही हैं आपको, तो डेफिनेटली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें। सो फ्रेंड्स, होता क्या है कि most of the peoples are really interested कि हाँ कुछ समथिंग यूनिक इन्होंने बताया है। सो, मेरी यही कोशिश है कि वो सारे यूनिकनेस जो मेरी एक्सपर्टाइजेशन है, जो मैंने अपने कैरियर में सीखा है, मैं कोशिश करता हूँ विथ प्रैक्टिकली एक्सपोजर के साथ बताने की, जिससे कि आप जब भी वीडियो देखोगे तो आपको किसी भी तरीके का कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। द सेकेंड चीज़ है फ्रेंड, आप अगर इसको, इस वीडियो को, ऐसे वीडियो को अगर आप वीडियो ये सॉरी मोबाइल में देखते हो तो मैं सजेस्ट करूंगा नहीं, आप डेस्कटॉप यूज़ करो या तो लैपटॉप यूज़ करो, क्योंकि किसी कोर्स को करने के लिए आप अगर सिर्फ मोबाइल के थ्रू, बिकॉज ये बिल्कुल प्रैक्टिकली है, थ्योरेटिकल आपको तभी समझ में आएगा जब आपने इसमें प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट की है, और अगर करोगे तो डेफिनेटली आपकी प्रैक्टिकल एक्सपोजर आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बेनिफिट्स देगा, right. So let start. Before जाने के पहले मैं चाहूँगा कि पहले हम उस कोर्स के बारे में जानें कि SEO Audit होते क्या है, एनालिसिस करते क्या है। फ्रेंड, होता क्या है, अभी क्या है कि आपके पास आपकी प्रोडक्ट्स है, मान लो आप बिजनेसमैन हो, ओके, और आपके पास बहुत सारे आपकी अपनी प्रोडक्ट्स हैं जो आप चाहते हो कि प्रमोट करना, या आपके पास सर्विसेज हैं जो आपको पता है कि ये सर्विसेज को मुझे प्रमोट करना है गूगल के अंदर, तो आप क्या करोगे, पहले करोगे एनालिसिस, क्योंकि बिना एनालिसिस के आप वो चीज़ कवर नहीं कर सकते, क्योंकि आप एनालिसिस नहीं करोगे किसी भी टाइप के SEO टेक्निक्स के ऑडिटिंग में, एनालिसिस में, तो वह आगे काम नहीं करेगा, वो कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम आएगी आएगी।
तो इसमें करने के लिए सबसे पहले हम ऑडिटिंग क्या होता है ये समझो। SEO audit is a comprehensive analysis of a website to gauge its ability to appear in search engine results pages. SEO audits are crucial for understanding what, what elements are working in favor or against your website visibility in search engines. Here a step-by-step guide to into conducting an SEO audit complete with an example. Friends, मैं यहाँ पे आपको ये बता रहा हूँ कि SEO audit बिना एनालिसिस के आप सर्च इंजन रैंक नहीं कर सकते, क्योंकि जब तक आप समझोगे नहीं कि साइट के अंदर हो क्या रहा है, क्या एक्टिविटी हो रही है, कैसे उसे फिक्स करना है, कैसे उसे मतलब कि एरर से फ्री करना है, क्या टेक्निकल इशू में इशू आ रहे हैं, ऑन पेज में क्या इशू है, क्या आपने ऑफ पेज सही तरीके से किया है, तो ये सारे इशूज जो आप यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ उसी के बारे में मैं स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे डिस्कस करेंगे। फर्स्ट, आप क्रॉल एरर चेक करो। क्यों करो, व्हाट टू डू, क्या करना है, use Google search console to detect any crawl errors that might prevent search engines bots from accessing your site. मतलब ये कह रहा है कि आप इसके लिए गूगल सर्च कंसोल यूज कर सकते हो। गूगल सर्च कंसोल क्या होगा, वेब मास्टर टूल्स, जिसे आज की डेट में हम लोग गूगल सर्च कंसोल करते हैं, राइट। ये हम आ गए वेब मास्टर टूल्स के अंदर। जब मैं फिर वेब मास्टर टूल्स के अंदर आता हूँ तो आपको कुछ नहीं करना है, आपके पास लॉगिन तो होते होंगे और अपने साइट को डेफिनेटली यहाँ पे आपने ऐड किया होगा। बाकी अगर आपको इससे अच्छा नॉलेज चाहिए डब्ल्यू एम टी में तो ये मेरे कोर्स के अंदर है, तो आप यहाँ से वो कोर्स यहाँ से देख सकते हो कि मैंने कैसे इम्प्लीमेंट की है। ओके, तो मैं ये कहूँगा कि अब जब आप यहाँ पे आते हो तो सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, अब मैं एक साइट ओपन कर लेता हूँ, मोक्षा मंत्रा डॉट कॉम। ओके, तो ये कहता है कि आपको पहले यहाँ पे आके देखना है कि आपके साइट में कोई किसी तरीके का एरर्स तो नहीं है। ओके, अभी आप देखो यहाँ पे 25.9% U R L with a good page experience. तो वेब मास्टर टूल यहाँ पे ये बताता है कि आपने किस तरीके से कोई एरर तो नहीं है आपके साइट में, किसी तरीके की कोई मोबाइल एलिजिबिलिटी में प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है। So you can fix from the here. ये देखिए यहाँ पे सारे यूज हो रहे हैं। सो यू कैन देख सकते हो यहाँ पे कि किस तरीके से चीज़ें एरर्स आ रही है और उसे हम कैसे यहाँ से फिक्स कर सकते हैं, राइट। तो यही चीज़ें मैं यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहा हूँ इस टॉपिक में कि कंसोल को यूज़ करते हुए आप क्रॉल एरर चेक कर सकते हो, क्या साइट आपकी इंडेक्स हो रहे हैं, क्या आपकी 404 की इशूज़ हैं, ये सारे इशूज आप वेब मास्टर टूल्स के अंदर चेक कर सकते हो, right. If there a 404 page not found error for a specific URL, you will need to either fix the link or redirect it to the current page. कहने का मतलब अगर वो चीज़ें 404 आती हैं, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल भी दिखा देता हूँ इसके साथ साथ, healthians dot com. जैसे मान लीजिए कि ये मेरे पेज है, अगर मैं इसमें कोई भी पेज ऐसे डालता हूँ तो ये पेज कहाँ जाने चाहिए, ये पेज जाने चाहिए 404 पे, राइट। ये देखो, यानी कि इसको उस तरीके का कोई पेज नहीं मिला और ये आगे 404 पेज नॉट फाउंड, और यहाँ से आप गो होम पे क्लिक कर दो। एक तो ये ऑप्शन है। अदरवाइज क्या ऑप्शन है कि जब भी कोई इसे ऐसा पेज ना मिले तो वो automatically redirect to the home page, वो होम पेज पे आ जाना चाहिए। तो ये एरर्स को भी आपको फिक्स करना प्रायोरिटी में है, इसे आपको फिक्स करना पड़ेगा, right. Second, analyse site speed. तो friend check the loading speed of your site on both desktop and mobile. Tools like Google Page in Speed Insights can be handy. If your home page takes longer than 3 seconds to load, you might want to compress images, minimize code or utilize browser caching to improve speed. कहने का मतलब है कि आप यहाँ पे इसको कैसे चेक करोगे, तो गूगल पेज ये स्पीड पे आके आप इसे चेक कर सकते हो। गूगल पेज स्पीड, ये मैं यहाँ पे आ गया, यहाँ पे मैंने पेज स्पीड ओपन कर ली। तो फ्रेंड ये सब क्या है, ये सब बहुत ही क्रिटिकल एरर इसको आप कह सकते हो कि आपको ये सब फिक्स करने पड़ेंगे, अदरवाइज आपकी प्रॉब्लम आएगी जब आप रैंक करोगे तब, जब साइट ओपन नहीं हो रहे टाइम पे, एरर्स आ रहे हैं। इस तरीके के एक को फिक्स करने के लिए मैं ये चीज़ें बता रहा हूँ कि आपको ऑडिटिंग बहुत ही ज़रूरी है। ये SEO का सबसे कोर पार्ट है। Okay, so they are analysing the page speed insights कि इसमें क्या इशूज है और क्या नहीं है। इसको आते हैं, आने देते हैं, फिर जब तक चेक करते आगे बढ़ते हैं। Review on page SEO, what to do, examine title, meta description, headings, content for appropriate use of the keywords and formatting. If the title of a blog post is too generic, you might update it to the include a relevant keyword such as 10 best SEO strategies for small business. So फिर कहने का मतलब है आपको प्रॉपर तरीके से ये चेक करना पड़ेगा कि आपने मेटा टाइटल लगाए हैं, क्या आपने मेटा डिस्क्रिप्शंस लगाए हैं, क्या आपके हेडिंग सही हैं, एच वन एच टू के अंदर आते हैं, क्या आपकी कंटेंट बिल्कुल एक्यूरेट है उसी सर्विस से रिलेटेड। तो ये सारे चीज़ों को आपको कंसीडर करना पड़ेगा ऑडिटिंग में। ओके, सो लेट्स सी कि आए कि नहीं। या आप देख लो मोबाइल पे इसकी स्पीड आ रही है 75 एंड डेस्कटॉप पे आ रही है 88। सो कहने का मतलब है कि we need to do some improvement. जहाँ जहाँ मुझे लगेगा कि इम्प्रूवमेंट करनी है, जैसे ये कह रहा है कि इमेजेस की विड्थ और हाइट में कुछ थोड़ी सी इशू होगी तो वो मैं अपने डिजाइनर से कह के फिक्स करा लूँगा। तो लॉट्स ऑफ द थिंग्स यहाँ पे शो हो रहे हैं, तो उससे हमें ठीक करना होगा, उसे हमें करेक्ट करना होगा ताकि ये चीज़ें एरर फ्री हो जाए। और फिर आपकी साइट मोबाइल पे, यानी कि जब आपकी साइट मोबाइल पे लोग देखें तो डेफिनेटली वो क्लिक हो जाए 2 सेकेंड 3 सेकेंड के अंदर। सो वहाँ पे चांसेस ज़्यादा होते हैं कि आपकी बिजनेस सफ़र नहीं करते हैं, आपको रिजल्ट्स आएंगे, राइट।
तो आपको यहाँ पे मैं बता रहा था ऑन पेज में वो सारे एक्टिविटी आप चेक करो, साइट में प्रॉपर तरीके से लगाए हैं, robots.txt सही तरीके से हैं, और भी अनदर पार्ट इंटरनल लिंक कहीं ब्रेकअप नहीं हो रहे हो, इस तरीके से everything you need to check, right. अगर आपका बहुत बड़ी साइट है तो फ्रेंड मैं तो कहूँगा, सजेस्ट करूँगा कोई टूल ले लो, सेमरश जैसी टूल जहाँ पे आप ऑडिटिंग चेक कर सकते हो। Okay, so this will be helpful, आपके टाइम सेव होंगे और आपका काम भी जल्दी होगा। Analyse backlink profile, use tool like H R E F और Moz to review the backlinks to your site. If you discover low quality or spammy links, you may need to disable add them to prevent potential penalties. कहने का मतलब कि आप अगर एनालाइज करते हो बैकलिंक्स के कि आप मेरे बैकलिंक कैसे बने हुए हैं, कैसे बनाने हैं, तो आपके पास एच आर ई एफ टूल या मॉज जैसे टूल हो तो आप उससे कंसीडर कर सकते हो। आपको चेक करना अगर लो क्वालिटी और स्पैमी लिंक्स तो बने नहीं है, अगर बने तो या तो आपके पास एक्सेस नहीं है तो आप उसको डिसेबल कर दो, जो गूगल के एक प्लेटफॉर्म पे आती है वेब मास्टर टूल के अंदर, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि आप उन चीज़ों से बच जाओगे और आपकी साइट सेफ रहेगी। Okay, so you can see here the कि मैंने किस तरीके से आपको वो चीज़ें मेंशन करके दिखा दिया है, right. The next thing, review mobile usability, test your how your site looks and functions on the mobile device. आपको चेक करना पड़ेगा मोबाइल के अंदर कि आपकी साइट कहीं रिस्पॉन्सिव तो है या नहीं है। रिस्पॉन्सिव होना बहुत ही ज़रूरी है, अगर रिस्पॉन्सिव नहीं होंगे तो डेफिनेटली आपको कोई बिजनेस नहीं मिलना है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं ऑडिटिंग के टाइम में। Evaluate इंटरनल लिंकिंग, मैंने अभी इंटरनल लिंकिंग की बात कर रहा था, कहने का मतलब कि look at how pages within your site link to each other to ensure a coherent user experience. If a, if a crucial product page is buried deep within the sites with few internal links, you might want to add more links it to it from relevant high traffic pages. कहने का ये मतलब है कि अगर आपके इंटरनल लिंक प्रॉपर तरीके से कनेक्ट नहीं है तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आएगी, वो ब्रोकन लिंक्स हो जाएंगे। So definitely you need to check always, tools के थ्रू आप करो या आप मैनुअली करो, बट वो चीज़ें आपकी एरर्स फ्री रहने चाहिए, उस तरीके का कोई एरर्स नहीं आने चाहिए। Check the duplicate content. Step 7 में utilize tools like the site liner to detect any duplicate content within your site. If you find that product descriptions are duplicated across multiple pages, you might want to rewrite them to make them unique. कहने का मतलब आपको चेक करना होगा कि साइट में कोई आपकी यूनिक कंटेंट तो नहीं है। अगर यूनिक कंटेंट है तब तो सही है, अगर यूनिक कंटेंट नहीं है तो you can use the Copyscape, site liner जैसे टूल्स को यूज़ करते हुए आप चेक कर सकते हो। आपके कंटेंट हमेशा यूनिक होने चाहिए एंड यूजर इंगेजमेंट होनी चाहिए। Step 8, analyse social media integration. आपको चेक करना होगा क्या आपके अपने साइट पे आपने इंटीग्रेट कर रखा है या नहीं कर रखा है, राइट।
सो, जैसे मैं अपने साइट पे जाता हूँ तो आपको ये चीज़ें कनेक्ट करके रखना होगा, जिससे कि जो सोशल एक्टिविटी करते हो, जो चीज़ें आप करते हो वहाँ पे, वो एक्टिविटी डेफिनेटली वो चीज़ें वहाँ पे होने चाहिए। तो आपके साइट के अंदर वो चीज़ें कनेक्ट होनी चाहिए। फेसबुक है अगर आपका, लिंक्डइन हो या ट्विटर हो, इस तरीके का जो भी आप सोशल मीडिया यूज करते हो तो आपके पास ये चीज़ें होनी चाहिए, राइट, इंटीग्रेट होने चाहिए। Conduct a competitive analysis. Friend, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है competitive analysis. Look at your main competitor SEO strategy and see how you stack up. If a competitor is ranking higher for a keyword you are targeting, analyze their content and hack backlink profile to understand why and adjust your the adjust your the strategy accordingly. सबसे important part competitor analysis. कोई कॉम्पिटिटर अगर आपको लगता है, जैसे मैंने यहाँ पे चेक किया SEO इंडिया और मुझे लगता है कि मैं अपने रैंक में अभी तो नहीं हूँ, मेरी साइट नहीं है, तो definitely you need to check the competitor जो यहाँ पे आ रहे हैं, राइट, जैसे पेज ट्रैफिक, उसके बाद वेब होपर्स, तो आप इनके ऑडिट report देखो कि क्या है, टूल से निकाल कर बैकलिंक एनालिसिस करो, क्यों है ये नंबर वन, क्यों ये टॉप पे परफॉर्म कर रहे हैं, तो ये सब चीज़ें भी मायने रखती है ऑडिटिंग में, ये आपको करना पड़ेगा, right. And create an action plan and then finally आपको एक एक्शन प्लान बनाना पड़ेगा। Compile your finding into an actionable plan to address the weakness and build on the strength. आपको बनाने पड़ेंगे क्या इसमें प्रॉब्लम है, किस तरीके की वीकनेस है, किस तरीके का स्ट्रेंथ है आपके साइट में जो बेटर परफॉर्म कर सकते हैं, कैसे उन चीज़ों को एरर फ्री कर सकते हो। So these are the most important part. आगे आपको ऑडिटिंग में इन चीज़ों को ध्यान रखना पड़ेगा। क्या क्या, technical, on page and off page, ये सबको आपको कंट्रोल में करना पड़ेगा। एरर फ्री जितना मैक्सिमम हो सके आप अपने साइट को रखो। Outline a three month plan to fix identified error errors, enhance site speed, optimize on page elements and create a backlink building strategy. तो कहने का मतलब है आपको वही चीज़ें जो बोला जो मैं यहाँ पे, उन चीज़ों को आपको यहाँ पे रखना पड़ेगा, क्योंकि इन चीज़ों के अपडेट करने से डेफिनेटली आपके साइट एरर फ्री होंगे, और जब साइट एरर फ्री है, रिस्पॉन्सिव है, तो रिजल्ट्स मिलना आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। तो उससे हमें कॉन्सेंट्रेट करना। डेफिनेटली वर्क करने का मतलब ये होता है साइट पे कि आपको लीड्स जनरेट हो, सेल्स जनरेट हो। So by following this guide, you can conduct on extensive SEO audit and understand the steps needed to enhance your website performance in search engine rankings. Regular audits, perhaps biannually or annually, are advisable to keep up with the ever-changing SEO. कहने का मतलब ये है कि आप अपने साइट की परफॉर्मेंस वीकली नहीं, मतलब कि आप तीन महीने में रखो, सिक्स मंथ में रखो या ईयरली रखो। अगर बहुत बड़ी साइट है तो आप तो तीन महीने में आपको करना पड़ेगा। अगर आपकी दस पंद्रह बीस पेज की साइट है तो आप ईयरली कर लो, कोई इशू नहीं है। उसके बाद अगर आपको लगता है कि नहीं आपका मिड लेवल कंपनी है और वहाँ पे ढाई सौ तीन सौ की पेजेज हैं, तो मैं कहूँगा कि थ्री मंथ्स पे डेफिनेटली आपको ऑडिट करने चाहिए। So I have mention here the free some SEO audit tool जो आप यूज करके आप चेक कर सकते हो। फर्स्ट गूगल एनालिटिक्स, यहाँ पे क्या आप देख सकते हो, understand visitor behaviour and the site performance. Google search console, identify crawl errors, broken links और साइट मैप इश्यूज आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। गूगल पेज स्पीड में आप स्पीड चेक कर सकते हो। Moz free domain analysis tool, get basic insight into backlinks and domain authority यहाँ पे चेक कर सकते हो मॉज के अंदर। स्क्रीमिंग फ्रॉग फ्री में भी अवेलेबल है, आप यहाँ पे आपकी साइट क्रॉल करके चेक कर सकते हो क्या क्या इश्यूज आ रहे हैं। ऑन पेज में आएगा ये, not I am taking the part of the off page. ये स्क्रीमिंग फ्रॉग SEO इस पर अच्छी टूल से माना जाती है ऑडिटिंग में, और इसके फ्री वर्जन्स भी अवेलेबल है। You can just download and use this tool. आपको यहाँ पे भी एरर्स मिल जाएंगे, जो जो एरर है आप यहाँ पे फिक्स कर सकते हो, राइट। योस्ट SEO वर्डप्रेस की प्लगइन है, तो यहाँ पे आप योस्ट SEO से आपके जो मेटा टैग्स हैं, आपकी जो कंटेंट एनालिसिस है, everything you can check here, okay, if you are using the WordPress. Ubersuggest से आप यहाँ पे देखो keywords, backlink and site audit कर सकते हो, ओके। जीटी मैट्रिक्स से आप यहाँ पे पेज स्पीड और एक्शनेबल रिकमेंडेशंस मिलते हैं। जैसे मैंने गूगल पेज स्पीड की बात की, the same process going for the GT Metrix. आप यहाँ पे जीटी मैट्रिक्स को यूज करते हुए आप यहाँ पे एनालाइज कर सकते हो page speed. Some paid tools are available here, SEMrush paid tools हैं, बट अच्छी टूल्स हैं। मैं इसको कहूँगा SEO ऑडिटिंग के लिए सबसे नंबर वन टूल है सेमरश। एच आर ई एफ जो है बैकलिंक एनालिसिस के लिए सबसे बेहतरीन टूल है, नंबर वन कहा जाए ना तो है ये टूल है। मॉज प्रो को मैं मानता हूँ backlink analysis and a keyword research. मैं मानता हूँ कीवर्ड रिसर्च और backlink analysis most of the important part आज की डेट में, तो मॉज से आप कर सकते हो इनकी प्रो वर्जन्स लेकर। So these are the some important lots of the tools in the available in the market. बहुत लोगों ने टूल्स बना रखा है, lots of the tools, but उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट है जो मैं यहाँ पे आपसे डिस्कस कर रहा हूँ, राइट। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंस रखने मायने रखती है, तो डेफिनेटली आपको बाई करने चाहिए। सो समथिंग लाइक द सब वही है, साइट बल्ब उसी तरीके से है, डीप क्राउड राइट, सबसे इंफॉर्मेशन की या ऑन पेज की एक्टिविटी के बारे में ये अच्छे से एनालिसिस करता है, राइट। ऑन क्रॉल वही है, आपका ऑन पेज डेटा को ये लॉग फाइल्स और जो एनालिसिस होते हैं उन चीज़ों को दिखाता है। ऊ rank, instant website review and SEO checker है। मैजेस्टिक मैं उतना यूज़ नहीं करते बट लोग यूज करते हैं for the specially for the back links, but उतना अभी इंपॉर्टेंट जो है वो सबसे मैं रिकमेंड करूँगा सेमरश ऑडिटिंग के लिए and H R E F tools. आप यहाँ पे बैकलिंक्स और कॉम्पिटिटर एनालिसिस दोनों को चेक कर सकते हो।
बैकलिंक्स इनके। This one is the best tool. इससे ज़्यादा मैं आपको सजेस्ट नहीं कर रहा यहाँ पे। स्क्रीमिंग फ्रॉग अगर आपको लगता है कि यूज करना तो आप कर सकते हो, बट आई थिंक इन दोनों से आपका काम चल जाएगा पेड टूल्स में। ओके, और फ्री में अगर आप यूज करते हो तो एनालिटिक्स आप यूज करो, गूगल कंसोल है आपके पास, पेज स्पीड है, these are the important thing है, ठीक है। आपको पता है फ्री वर्जन में उतना ज़्यादा नहीं आता। अगर आपको ऑडिटिंग करनी है तो यूज फ्री या स्क्रीमिंग फ्रॉग आप यूज कर सकते हो। योस्ट SEO तो फ्री और पेड दोनों में अवेलेबल है। उबेर सजेस्ट अभी उतना मुझे नहीं लग रहा है कि परफेक्ट है। I think they need to more analyse the things, everything like the recommendations की बैकलिंक्स के रिपोर्ट्स, कुछ कुछ मिसिंग मुझे इन चीज़ों में दिखी, बट I will suggest कि मैं इन्हीं पे जाऊँ अगर फ्री में करता हूँ तो। Analytics, search console, page speed, ये मेरे फेवरेट टूल्स हैं फ्री में, और स्क्रीमिंग फ्रॉग ऑन पेज के लिए, राइट। और ऑफ पेज के लिए फ्रेंड्स आपको फ्री में कोई टूल्स ऐसे अवेलेबल नहीं है। मैं रिकमेंड करूँगा कि आप अगर प्रेफर कर सकते हो तो स्टार्टर इसमें आती है नाइन्टी नाइन डॉलर के लिए, या अगर आपका पॉकेट अलाउ करता है तो definitely you can go with the higher paid version like the dollar one nine nine, जिसमें आपको पाँच सौ क्रेडिट्स मिल जाएंगे। So you can check properly everything in the off page, right. So these are the tools जो आपको यहाँ पे हेल्प करेंगे। और फिर ये मैंने एक बहुत अच्छी समरी यहाँ पे बनाई है कि क्या-क्या आप इसमें करेक्ट कर सकते हो। An SEO audit checklist help ensure that you thoroughly examine every critical aspect of a website SEO. Here's a comprehensive checklist that you can follow. Technical SEO में आप क्या-क्या कर सकते हो, मैंने पॉइंट बाय पॉइंट यहाँ पे मेंशन कर दिया, जिससे आपको किसी तरीके की कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़े, कोई इशू नहीं है। आ, मैं ये ऐसा करूँगा, ये जो मैंने चेकलिस्ट बनाए हैं ये चेकलिस्ट मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जिससे कि आपको उन चीज़ों को आप देख सकते हो, एनालाइज कर सकते हो, देखिए आप कैसे इन तरीकों को आप चेक कर सकते हो। These are the most important free tools और पेड टूल्स भी मैं मेंशन कर दूंगा जो मेरी रिकमेंडेशन है, और मैं चाहूँगा कि आप उसको फॉलो करके बेटर रैंकिंग आपको मिल सकते हैं। So you can see here the. अब आती है बात कि लोग कहते हैं कंपनी के अंदर प्रपोजल बनाना, how to create a proposal customer के लिए, जो कंपनी बना के देती है कस्टमर को, क्लाइंट को, कैसे बनते हैं। तो फिर उसके लिए देखो मैं इस तरीके से जो यूज करता हूँ, ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये मैं कुछ कस्टमर के लिए यूज करता हूँ यहाँ पे कि initial search engine optimization assessment for the W W X Y Z dot com जो भी है, इंट्रोडक्शंस, क्या उनकी साइट की अभी परफॉर्मेंस है, लिंक की क्या कंडीशन है, रैंक क्या है, सोशल मीडिया की क्या है, मैं इवेल्युएट करता हूँ वन टू फाइव में। ओके, स्कोर है यहाँ पे वन टू फाइव है, उसको इवेल्युएट करके मैंने दिया कि ओवरऑल परफॉर्मेंस क्या है इनकी। ओके, तो उसका SEO audit report में क्या-क्या मैंने चाहा और क्या-क्या मैं चाहता हूँ कि इसमें कमी है, तो उनकी बाई मैंने पॉइंट बाय पॉइंट यहाँ पे बनाया उसको। उसके बाद क्या कीवर्ड्स पे उन्हें वर्क करनी चाहिए, क्या कोई करंट पोजीशन है उसकी रैंकिंग की या नहीं है, क्या उसके सर्च वॉल्यूम है, वो मैंने मेंशन किया। यहाँ पे सिर्फ मैंने इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स को मेंशन किया है जिसकी हाईली सर्च है। ओके, रिकमेंडेशंस हैं कि कुछ रिकमेंडेशन मेरे साइड से हैं जो मैं चाहता हूँ कि अगर आप चाहो तो ये बेटर चीज़ें आपको अच्छा और हो सकती है अगर आप इन सारे पॉइंट्स को आप यहाँ पे कंसीडर कर सकते हो। बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट आपको बनाने हैं, क्या क्या ऑप्टिमाइजेशन में ज़रूरी है उसके लिए मैंने यहाँ पे बनाया content relevance, keyword density, keyword prominence, title tags, meta description, meta keyword. So जो इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं उनको आपको मेंशन करना पड़ेगा। SEO की प्रो, क्या प्रोसेस है आप देखो, इन डेप्थ एनालिसिस, जिसमें एनालिसिस की बात कर रहा हूँ, SEO एनालिसिस या SEO ऑडिटिंग की, वो यहाँ पे आ रही है। Keyword research, website modifications, on page optimization, off page, link building, social media optimization, additional SEO technique. So these are the process you can use for the auditing. ये कर सकते हो अपने प्रपोजल बनाने के लिए। क्या क्या हमने इंक्लूड किए SEO में, क्या हम वर्क करेंगे on page and off page, I have mention here, you can see here. क्या वर्क करेंगे ऑफ पेज के अंदर, क्या वर्क करेंगे ऑन पेज के अंदर, मैंने ये पॉइंट बाय पॉइंट मेंशन किया है। और इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं होते फ्रेंड। उसके बाद अपना प्राइस कोटेशन जो होते हैं वो आप दे सकते हो। तो ये इस तरीके से आप रेडी कर सकते हो एक प्रपोजल जो आप अपने कस्टमर को दे सकते हो। ओके, ये एक कंपनी की है यहाँ पे जो उन्होंने बनाई है कंपनी ने। So you can see here कितना प्रोफेशनल लुक है, आप देखो यहाँ पे। तो जितना प्रोफेशनल लुक होगी ना, चीज़ें उतना ज़्यादा इम्पैक्ट करते हैं, राइट। वो चीज़ें उतनी ज़्यादा इम्पैक्ट करते हैं। आप देखो यहाँ पे किस तरीके से ऑफ पेज एक्टिविटीज़ के बारे में लिखा गया कि मंथ वन में हम क्या क्या करेंगे, मंथ टू में क्या क्या करेंगे। So make me the plan everything. Approach है यहाँ पे, किस तरीके के अप्रोच हमें रखने हैं, क्या क्या हम करेंगे, किस तरीके से एनालाइज करेंगे, किस तरीके से हम रैंक परफॉर्म करेंगे, everything. So you can see here. So lots of the things कि हम ऑडिटिंग सीख जाएं। ऑडिटिंग इज ए कंट्रोल आप कर सकते हो उन चीज़ों को, तो डेफिनेटली आपको एक बेटर रिजल्ट्स मिलेगा। You can expect better results. तो जैसे मैं कहूँ ना कि सर्च इंजन की ऑप्टिमाइजेशन का सबसे कोर क्या है, तो मैं कहूँगा ऑडिटिंग एंड एनालिसिस। इसके बिना आप कुछ भी नहीं कर सकते, राइट। तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है, इन चीज़ों को ऑडिटिंग में यूज करनी है, इन्हीं के बेस पे आपको बेटर रिजल्ट्स मिलेगा। और ये जो मैं यहाँ पे जो चेकलिस्ट बनाई है ये मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगा, जिससे आपको किसी भी तरीके का कोई प्रॉब्लम नहीं हो, आपको समझने में कॉन्सेप्ट क्लियर रहेंगे कि हाँ ये चीज़ों पे हमें वर्क करना है। तो this will be really helpful जब आप बिजनेस करते हो, जब आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में वर्क करते हो या इंडिपेंडेंटली वर्क करते हो, तो ये यहाँ पे आपको हेल्प करेंगे, राइट फ्रेंड। तो ये auditing is the most important part, keyword research is the most important part. So every parts in the SEO सब इम्पॉर्टेंट है, सबको अकॉर्डिंगली कंट्रोल करके रखेंगे तब ये चीज़ें आपको रैंक करेंगी, राइट। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो डेफिनेटली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स करें कि आपको ये चीज़ें कैसी लगी, कैसे लगा इसमें ऑडिटिंग के कुछ स्टेप्स जो मैंने यहाँ पे कवर किए हैं। एवरीथिंग I am expecting कि यहाँ पे मैंने उन सारे चीज़ों को कवर किया है जो आपकी एक नीड है जब आप एनालिसिस करते हो website की, जब आप ऑडिट करते हो website की। Okay so friend, till then, तब तक मैं good day for all of you.